नमस्कार, जब भी हम कोई मकान बनाते हैं, तो उसमें सबसे पहले हम ये निर्ने करते हैं, कि हम किस प्रकार का प्लोट लें, जो पूरव की तरफ देखता हैं, उत्तर की तरफ देखता हैं, पस्चिम की तरफ देखता हैं, या दक्षन की तरफ देखता हैं, प्लोट कोई भी हो सकते हैं, अगर हमने प्रोपर वास्तू के अनुसार उसको बनाया, तो हर दिसा का प्लोट हमारे लिए सुगदाई हो सकता है और वास्तू के अनुसार अगर हमने नहीं बनाया तो अच्छे से अच्छा प्लोट भी हमारे लिए दुगदाई बन सकता है अब ये ख़ए पस्षिम मुखी प्लोट हमने बहुत ढूंडा कोई पूरू मुखी या उत्तर मुखी हमको नहीं मिला लेकिन पस्षिम मुखी मकान अगर कोई मिल रहा है कोई प्लोट मिल रहा है तो हमें क्या-क्या विशे सावधानियां उसके अंदर रखनी होंगी सबसे पहले तो आप ये देखिए कि पस्षिम मुखी प्लोट में जो उसका बैक है पिछवाडा कहे वो पूरब होता है पूरब में हम कोई खिड़की कोई रोशन दान निकाल सकते हैं या नहीं निकाल सकते हैं अगर नहीं निकाल सकते तो हमारे लिए वो उतना अनुकूल नहीं रहेगा वो प्रतिकूल भी हो सकता है क्योंकि पूर्व से किसी भी प्रकार से सूरी की किर्ण मकान में आना जरूरी होता है अन्य था वो रोग कारक और पित्रे दोस कारक बन जाता है अब आप पस्षिम मुखी मकान लेंगे तो सबसे पहली बात ये है कि उसके अंदर मकान का जो फर्स है उसका स्लोब है डलान है वो पस्षिम की तरफ जाएगा और पस्षिम की तरफ जब जाएगा तो होगा क्या आप हमेशा आर्थिक परिशानी में रहेंगे केबल पस्षिम का ढलान मात्र होना फर्स का भी छत का भी तो ढलान आपका पस्षिम में ना हो या तो बिलकुल इक्वल हो लेवल हो या फिर उसका डिलान पूरोव की तरफ हो उत्तर की तरफ हो तो मकान सुकदाई हो सकता गए आगे के लिए अब सबसे पहले मकान बनाते समय हम गेट का विचार करते के हैं और गेट का विचार करते के हैं तो इसमें हम आठ जगे पर हम दर्वाजे बना सकते के हैं बलकि भाग तो नो होते हैं तो नो जगे हम दर्वाजे बना सकते हैं लेकिन उसके अंदर कौन सा दर्वाजा हमारे लिए सुगदाई है और कौन सा दर्वाजा हमारे लिए दुगदाई है तो उसमें सबसे पहले आपको ये निर्णे करना चाहिए कि दरवाजा हम कहां बनाएं है अब जब प्षिम मुखी मकान ख़ए तो उसके दो कौने होंगे एक कोना होगा वाइब बिकौन एक होगा नेरित्यकौन जिसको साउथ वेश्ट कहा जाता है या नौर्थ वेश्ट कहा जाता है अगर आपने प्रोपर साउथ वेश्ट के का आवाहन आपने कर लिया के, कोर्ड के जगडे, टंटे, बिमारियां, आकस्मिक दुर घटनाएं, इनको आपने आवाहन कर लिया के, इसलिए वहाँ पर बिलकुल साउथ वेस्ट के अंदर दो पद आपको छोड़ देने चाहिए, और जहां तक हो सके, तीसरा पद भी आपक उसकी चोड़ाई है, उस चोड़ाई में नो हिस्सा करके और तीन हिस्से आपको छोड़ देने चाहिए, चोथे और पांचमें हिस्से में आप गेट निकालिये है, वो आपके लिए हमेशा सुगदाई रहेगा, एकदम कोने पर आ करके, वाइब बेकोन के अंदर भी जो है गेट नहीं होना चाहिए, वहाँ पर भी आदमे टिक नहीं पताग है, तो सबसे पहले बात गेट के मुख्यद्वार के निरमान की योजना बनानी चाहिए, अब उसके अंदर हम और भी चीज़े जो बनाएंगे हैं, तो उसमें आपको चाहिए कि जो सीडियां हैं, जीना ह स्टेयर्स हैं, वो साउथ वेस्ट में बनाना चाहिए, नॉर्थ वेस्ट में आप बना सकते हो, लेकिन नॉर्थ वेस्ट में अगर बनाते हो, तो साउथ वेस्ट भी उसके बराबर होना चाहिए, उंचाई के अंदर, क्योंकि जहां पर हमने जीना बनाया, सीडियां करके मम्टी बनने के कार्ण से उंचा हो जाता है तो इसमें भी आपको ये ख्याल लखना होगा अब उसके बाद जो अवश्क चीजें होती है किछिन है टोईलेट है और लिप्ट है टैंक है ये मुख्य चीजें होती है तो उसमें कभी भी आप अगर साउथ वेस्ट के अंदर आपने अगर किछिन बना दी तो भी ठीक नहीं है साउथ वेस्ट में आपने टोईलेट बना दिया तो भी ठीक नहीं है टोईलेट अगर बनाना है तो एक पद छोड़ करके आप बना सकते हैं बिल्कुल कोर्णर के ऊपर किचिन भी नहीं होनी चाहिए तो किचिन किचिन की जगह पर साउथ इस्ट की अंदर पूजा पूजा घर की जगह पर नॉर्थ इस्ट की तरफ और टोइलेट जो बनाना है तो आप मद्य दक्षिन में बना सकते हैं वाइब बिकोड में बना सकते हैं और इर्दगिर्द आप बना सकते हैं लेकिन प्रॉपर नॉर्थ में ना बनाएं नॉर्थ इस्ट में ना बनाएं और इस्ट में ना बनाएं बाकि कोनों के ऊपर आप कहीं भी ना बनाएं तो वो ज़्यादा बैटर है वो जो के आपके लिए ज्यादा सुभ है ब्रह्म इस्तान है उसके उपर किसी भी प्रकार का कोई पिलर या कमरे का कोना जो है उसके अंदर नहीं होना चाहिए अगर आपने ये बना दिया तो फिर आपके लिए दुगदाई हो जाएगा तो ये बहुत से बाते हैं दूसरी बात ये गए उपर जब छट के उपर आप चले जाएंगे तो जब भी कभी कोई व्यक्ति दूसरी मंजिल बनाता है अगर दूसरी मंजिल पर आदा मंजिल बनाता है तो पीछे की तरफ बनाता है और पीछे की तरफ अगर आपने बना दिया तो पूरू उंचा हो जाएगा इसलिए पूरू को उंचा मत करो आपको अगर दूसरी मंजिल चड़ानी है तो आप पस्षिम दिसा को ही उंचा करो दो मंजिल बनानी है तो पूरी बनाईए ड़ाई मंजिल बनानी है तो पस्षिम दिसा की तरफ वो आदा मंजिल आप बनाईएगा अगर इस प्रकार से आप करते हैं तो आपका मकान सुगदाई हो सकता है अन्न था मकान जो है दुगदाई ही होगा तो ये जानकारियां हमने आपको दी बाकी जानकारियों के लिए इन नमरों के उपर संपर्क करके काले से अपाइंटमेंट ले करके काले की सेवाइन अरपन करके और जो भी कुछ आप जानना चाते के जानकर के लाव उठा सकते हैं नमस्कार पूजापाट महामृतिन्जयपाट शत्चंडीपाट बगुला मुखीपाट भैरव अनुष्ठान आधी राशी रत्न रुद्राक्ष कवच आधी हेतु संपर्क करें हमारे संपर्क सूत्र है 788-888-98421 हमारी वेबसाइट है प्रिष्ठाट